दोस्तों Instagram ने Reels फीचर लॉंच कर दिया है और अब आप TikTok जैसी वीडियो Instagram पर भी बना सकते हैं और दोस्तों आप popular भी हो सकते हैं जिस तरह से कुछ creators TikTok पर रो रो करके popular हो गए कुछ तेरी प्यारी प्यारी काली अखिया करके popular हो गए कुछ पिचकारी मार मार के popular हो गए आप यहां Instagram पर बिना इसब किये genuine content बना करके भी popular हो सकते हैं तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से Instagram पर TikTok जैसी वीडियो जैसी वीडियो बना सकते हैं पूरी जानकारी आपको इस वीडियो मिलने वाली है तो आप इस वीडियो को सुरू से ले करके अंति तक देखिएगा और दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दिजेगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सेयर किजेगा और दोस्तों इसी तरह की और भी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिचेगा और बेल आइकन को प्रेस करके और नोटिफिकेसन को भी ओन कर दीजेगा तो चली वीडियो सुरू करते हैं दोस्तों अगर आप भी इंस्ट्राग्राम पर वीडियो डाल करके पॉपुलर होना चाहते हैं तो अभी आपके पास बहुत ही अच्छा मोका है मैं आपको सब कुछी स्टेप बाई स्टेप बताऊंगा तो वीडियो को आप सुरू से ले करके अंतर तक देखिएगा तो चलीए सबसे पहले तो आप अपने मोबाईल में इंस्ट्राग्राम को ओपन कीजेगा इंस्ट्राग्राम ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछी स्टरा का इंटरफेस आएगा अब दोस्तो अगर अभी तक आपने मुझे इंस्ट्राग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो सबसे पहले तो आप मुझे इंस्ट्राग्राम पर फॉलो कर लिजेगा और अगर आपका कोई भी सवाल है कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज किजेगा जब भी मैं फ्री रहूंगा आपको reply दे दूँगा और दोस्तों इंस्टाग्राम पर मेरी regular वीडियो आती रहेगी तो आपने अगर follow नहीं किया है तो follow जरूर कर लिजेगा अब दोस्तों बात करते हैं कि अगर आपको TikTok की तरह short वीडियो देखना पसंद है तो आप Instagram पर कैसे देख सकते हैं इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपको TikTok जैसा वीडियो बना करके Instagram पर डालना है तो आप कैसे डाल सकते हैं और popular हो सकते हैं तो देखिए सबसे पहले बात करते हैं कि अगर आपको वीडियो देखना पसंद है तो आप कहां से देखेंगे यहाँ पर आपको सर्च के आइकन पर क्लिक करना है और देखिए यहाँ पर आपको Reels का feature मिलेगा Reels लिखा हुआ है यहाँ पर वीडियो प्ले हो रही है तो आपको इस वीडियो पर क्लिक कर देना है अब दोस्तों आप देख सकते हैं कि बिल्कुल TikTok जैसा interface दिखाई दे रहा है यहाँ पर आपको swipe up करते जाना है और देखिए बिल्कुल TikTok जैसा ही आपको interface दिखेगा आप देख सकते हैं पूरा TikTok जैसा interface दिख रहा है इस तरह से आपको बस swipe up करते जाना है तो देखिए अग यहाँ पर आपको TikTok जैसा ही feature मिल जाता हैं। अब हम बात करते हैं कि अगर आप अपनी खुद की वीडियो डाल करके यहाँ पर popular होना चाहते हैं। कैसे आप अपनी खुद की वीडियो यहाँ डाल सकते हैं। तो देखिए अपनी वीडियो डालने के लिए आपको यहाँ पर एक camera का icon मिलेगा। इस पर आपको click करना है। यह देखिए camera का icon है। इस पर click करेंगे तो आपके सामने कुछी इस तरव का interface आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको पहला option मिलता है audio का तो यहाँ पर click करके आप अपनी वीडियो में audio set कर सकते हैं। जैसे अगर आपको कोई music add करना है तो यहाँ से आप music add कर सकते हैं, browse कर सकते हैं या फिर music को search करके भी यहाँ पर आप add कर सकते हैं। अब दोस्तों अगर आप इस music को add करना चाहते हैं तो इस music को आप select कर लिजएगा एक खास बात मुझे लगी कि यहां से देखी आप lyrics भी देख सकते हैं जैसे कि देखी यहां पर आपको lyrics भी देखने के लिए मिल जाता है कि अगला जो music होगा वो क्या होगा अब दोस्तों यहां से music add करने के बाद आपको done कर देना है आपकी music यहां पर add हो जाएगी यहां से आप speed manage कर सकते हैं यहां से आप slow कर सकते हैं fast कर सकते हैं तो यहां से आप speed manage कर सकते हैं यहाँ पर आपको बहुत सारे एफेक्ट मिल जाते हैं तो यहां से आप एफेक्ट भी लगा सकते हैं देखिए बहुत सारे प्यारे प्यारे एफेक्ट मिल जाते हैं काफी कूल एफेक्ट लग रहा है आप इस एफेक्ट को यूज कर सकते हैं और भी यहाँ पर बहुत सारे अ maximum 15 सेकेंड की वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं अगर आपको और छोटी वीडियो रिकॉर्ड करनी है तो आप यहां से टाइमर भी चेंज कर सकते हैं फिलहाल के लिए मैं clear कर देता हूँ अब दोस्तों यहां पर अपनी खुद की वीडियो रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो देखिए आपको यहां रिकॉर्डिंग के आइकन पर क्लिक कर देना है अब आपकी रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो चुकी है तो आप इस तरह से रिकॉर्डिंग कर सकते हैं अब अगर आप इस recording को stop करना चाहें तो इस पर click करके recording को रोख सकते हैं अब दोस्तों यहाँ से आपको next करना है आपकी recording अगर complete हो गई है तो आप उसे next कर दिजेगा यहाँ से अगर आपको कोई text add करना है तो आप text add कर सकते हैं और उसके color को भी change कर सकते हैं और दोस्तों यहाँ पर दिखिए अगर आपको कुछ handwriting करना है तो यहाँ से आप link भी सकते हैं और भी यहाँ पर आपको बहुत सारे options मिल जाते हैं अब दोस्तों इस video को publish करने के लिए यहाँ पर आपको next करना है और next करने के बाद यहाँ पर आप caption डालिएगा या फिर hashtag लगा सकते हैं जो भी आपको लिखना है यहाँ पर आप लिख सकते हैं इसके बाद अगर आपको cover change करना है तो यहाँ से आप cover change कर सकते हैं जो भी आपको front पर cover रखना है उसे आप रख सकते हैं पास पहले से ही विडियो record करके रखा हुआ है आपने पहले से ही विडियो record कर लिया है उसमें music भी add कर दिया है उस विडियो को अच्छी तरह से आपने edit भी कर दिया है तो उस विडियो को आप यहां Instagram Reels में कैसे डालेंगे तो देखिए बहुत ही आसान process है आप यहां पर back आजाएगा फिलहाल के लिए मैं homepage पर जाता हूँ अब दोस्तों मैं homepage पर आ चुका हूँ तो अगर आपने पहले से ही विडियो record कर लिया है तो उस विडियो को आप Instagram Reels में कैसे डाल सकते हैं तो देखिए यहां पर आपको camera का icon दिख रहा होगा इस पर आपको click करना है यहां पर click करने के बाद आपको जाना है Reels में यहां पर Reels लिखा हुआ है इस पर आपको click करना है अपनी विडियो को आप यहां से select कर लिजेगा तो यहां upload के option पर click कर देना है अब दोस्तों यहाँ पर आपकी वीडियो upload हो जाएगी आपने सारा process complete कर लिया है आपने वीडियो को अच्छे से edit कर लिया है तो आपकी वीडियो यहाँ पर देखिए upload हो चुकी है आपकी वीडियो 15 सेकेंड की ही होनी चाहिए तो यहाँ पर आपको next कर हैं इसके बाद दोस्तों आप share पर click करेंगे तो आपकी वीडियो publish हो जाएगी अब दोस्तों मैं आपको Instagram Reels पर वीडियो डालने के लिए इस वज़े से कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर अभी बहुत ही कम users हैं तो अगर अभी से आप वीडियो डालना श्टार्ट कर देते हैं तो यहाँ पर आप start कर सकते हैं Instagram Reel आपके लिए काफी बहतर option है TikTok से तो बहुत ही ज़्यादा बहतर option है आपके लिए अब दोस्तों अगर आप अपनी खुद की वीडियो देखना चाहते हैं तो आप अपनी खुद की वीडियो कैसे देख सकते हैं तो यहाँ पर आपको इस वीडियो को नहीं देखा है तो इस वीडियो को जरूर देखिएगा इस वीडियो को लाइक कीजेगा भी और दोस्तों के साथ सेर भी कीजेगा तो देखिए इस वीडियो पर क्लिक करके अगर आप इस वीडियो को डिलीट करना चाहें तो डिलीट कर सकते हैं लिंक दोस्तों को Facebook और WhatsApp पर share भी किजेगा और दोस्तों इसी तरह की और भी इंट्रेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा और बेल आइकन को प्रेस करके एक छोटा सा प्यारा सा घंटी का आइकन मिलेगा उस पर भी क्लिक करके आप उसे on कर द